पीजेपी सांसद और बॉलिवूड एक्टरस कंगना रनौत अपने बयानों को लेकर तो हमेशा ही चर्चाओं में बनी रहती हैं लेकिन वो कई बार बॉलिवूड पर भी तंच कसने से बाज नहीं आती कंगना रनौत बार बार बॉलिवूड के खिलाफ बयान बाजी करती हैं अब तक कई बार कंगना रनौत बॉलिवूड पर कही तरह के आरोप लगा चुकी है सुषान सिंग राश्पूत के मांबे के दोरान कंगना ने जिस तरह से नेपोटीजम को लेकर के मुद्दा उठाया था कि बॉलिवूड में नेपोटीजम भर भर के कूट कूट के भरा हुआ है यहां पर लोग इतना जादा नेपोटीजम करते हैं वहीं दूसरी तरफ कंगना रनौत ने बॉलिवूड पर ड्रक्स लेने तक के भी आरोप लगाये थे कहीं न कहीं कंगना रनौत हर बार अपने हर इंटर्व्यूड में बॉलिवूड पर तंच कस्ती ही रहती है अब एक बार फिर से कंगना रनौत ने बॉलिवूड की पोल खोलने की कोशिश की और बॉलिवूड पर बड़ा अरुद लगाया है कंगना ने बताया है कि इंडस्ट्री में किस तरीके से टॉर्चर किया जाता है उन्होंने सरोच खान जो की बॉलिवूड की जाने मानी करियोग्राफर रही है उनकी बात का दिक्र करते हो बताया है कि एक बार करियोग्राफर जैन सरोच खान उन्होंने कंगना को बताया था चलिए आपको बताते हैं आपको नहीं पता कि बॉलिवुड वाले महिलाओं का सोशन कैसे करते हैं ये लोग पहले किसी औरत को डिनर के बहाने घर पर बुलाते हैं आप कॉल कता दुशकम वाले मामले को अब भी भूल नहीं पाए होंगे मुझे भी लोगों ने कई बार रेप की धंक्या दी है हम सब जानते हैं कि समाज में महिलाओं को कितनी इज़त दी जाती है वर्क प्लेस पर औरतों के साथ क्या किया जाता है कॉलिज के लड़के लड़कों पर बद्दे कमेंट करते हैं बॉलिवुड सितारे भी किसी से कम नहीं होते हैं कंगनार रौत ने आगे कहा ये लोग हमारे साथ ऐसे ही बरताब करते हैं एक बार सरोज खान ने कहा था कि इंडस्ट्री वाले बलतकार तो करते हैं लेकिन साथ ही साथ रोटी भी देते हैं ये बात पूरी तरह से सच है अगर आप उनकी बात नहीं मानोगे तो आपको धंक्या दी जाती हैं तो देखा आपने कंगनार रौत ने एक बात फिर से बॉलिवुड पर काफी गंभीर आरोप लगाया है और उन्होंने सरोज खान की बात का जिक्र करते हुए कहा है कि सरोज खान ने कहा था कि अगर यहां पर रेट किया जाता है तो रोटी भी दी जाती है तो इसी से पता चलता है कि बॉलिवुड की मतलब कितनी डाक साइट है और क्या-क्या काली चीजे और क्या-क्या काली चिट्थे बॉलीवुड के अंदर भरे हुए हैं जिस तरी के से कंगना बाद बोलती है पीरे ने अप्पोतिजम का मुद्दा उठाती है जंत्री इंद्रा गांधी के किरदार में नजर आएंगी। दे दिया है, अब जल्दी कंगना रनौत की इमर्जेंसी की रिलीज दे फिल से अनाउंस की जाएगी और उसके बाद पता चल जाएगा कि कब कंगना की मुवी थेटर्स पर रिलीज होगी। जल्दी करनी का दो क्मीन ओफ जांसी जो थी 2019 में आई वही थी बॉक्स आफिस पर जो एवरेज साबित होती है, जिसने ठीक ठा कलेक्शन किया था। और उसके बाद से उनकी किसी भी मुवी ने कुछ खास कमाई नहीं करी है। ऐसे में देखने वाली बात तो अब ये होगी कि इमर्जेंसी कंगना के लिए कितनी लकी और कितनी जबरदर साबित होती है। जिस तरीके से कंगना रोनौत ने वॉली बाली वुद की पोल खोली है।